आठ नवंबर को चंद्र ग्रहण, चार राशियाँ होंगी मालामाल। दोस्तों, साल 2022 का दूसरा चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है, जो कि कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि को लगेगा। इस ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएँ होंगी, तो वहीं मंगल और बृहस्पति वक्री अवस्था में रहेंगे, तो वहीं ये काफ़ी भयंकर और प्रभावशाली चंद्र ग्रहण रहने वाला है और ये काफ़ी लंबा चंद्र ग्रहण रहने वाला है। आपको बताना चाहेंगे कि 8 नवंबर को पड़ने वाला चंद्र ग्रहण सभी राशियों पर अलग अलग प्रभाव डालने वाला है, परंतु सभी राशियों में से चार राशियां ऐसी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा भाग्यशाली हैं। इनको करोड़ों का धन मिलने वाला है, ये मालामाल होने वाली हैं। दोस्तों, इस ग्रहण के प्रभाव से देश में काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा, जैसे तूफान, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाएं हो सकती हैं। दोस्तों, 8 नवंबर को पड़ने वाला चंद्र ग्रहण, इसका सही समय और सूतक काल, इसके अलावा कौन-कौन सी भाग्यशाली राशियां रहेंगी और किस प्रकार का प्रभाव इन सभी राशियों पर पड़ेगा, इसके बारे में हम बताएंगे। आपको ये भी बताएंगे कि भारत के कौन-कौन से हिस्सों में दिखाई देगा और किस-किस देशों में दिखाई देगा। ग्रहण का सूतक काल का समय और ग्रहण काल में बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही उन सभी शुभ कार्यों के बारे में भी बताएंगे जो ग्रहण काल के दौरान आपको करनी चाहिए, और अगर आप ऐसा करते हैं तो निश्चित तौर पे इसका शुभ परिणाम मिलेगा। आप अपने परिवार में चल रही किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या, उनसे छुटकारा भी पा सकते हैं। तो दोस्तों, 8 नवंबर को लगने वाला साल 2022 का दूसरा चंद्र ग्रहण, जो कि कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि को लग रहा है। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखेगा, आपसे विनम्र निवेदन है, उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, हो सके तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी अवश्य कर दें। दोस्तों, यह ग्रहण भारत में भी दिखाई देगा, इसका प्रभाव भारत में भी पड़ेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य ग्रहण या फिर चंद्र ग्रहण, इनके सूतक काल भी मान्य होंगे। दोस्तों, इससे पहले सूर्य ग्रहण पड़ चुका है, जो कि 25 अक्टूबर को पड़ चुका है, जो भारत में दिखाई दिया। अब ठीक यानी कि अब 8 नवंबर को चंद्र ग्रहण भी लगने जा रहा है, जो कि ये भी भारत में दिखाई देने वाला है और इसका भी सूतक काल मान्य होगा। साथ ही कुछ राशियों पर बुरा प्रभाव तो वहीं कुछ राशियों पर सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा। आपको बताना चाहेंगे कि 8 नवंबर को पड़ने जा रहा यह चंद्र ग्रहण 2022 का भारत समेत कई देशों में दिखाई देगा। भारत में ये दिखाई देगा बंगाल, बिहार, उड़ीसा, असम, अरुणाचल प्रदेश में, मेघालय में, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड, सिक्किम में दिखाई देगा। साथ ही साथ दोस्तों बता दें कि लगभग सभी राज्यों पे, भारत के सभी राज्यों पर इसका प्रभाव पड़ेगा। इसलिए विशेषकर गर्भवती महिलाओं को बहुत ही सावधानी रखनी चाहिए।
ये भारत के साथ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना, चीन, रूस, ब्राजील, पाकिस्तान, अफगानिस्तान में भी ये चंद्रग्रहण दिखाई देने वाला है। साथ ही थाईलैंड, अंटार्कटिका और अटलांटिक यूरोप के कुछ हिस्सों में, म्यांमार में भी दिखाई देगा। सूतक काल चंद्रग्रहण का लग जाता है, यानी कि ग्रहण लगने से 9 घंटे पहले, यानी कि ये जब चंद्रग्रहण शुरू होगा ठीक उसके 9 घंटे पहले ही सूतक काल शुरू हो जाएगा। सूतक काल से ही कोई भी शुभ कार्य करने वर्जित माने जाते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि आखिर इस ग्रहण का टाइमिंग क्या होगा, समय क्या होगा। तो दोस्तों, साल 2022 का ये जो दूसरा चंद्रग्रहण लगने जा रहा है, ये 8 नवंबर दिन मंगलवार को लगने जा रहा है। इसका जो सही समय होगा ये भारतीय समय अनुसार दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से शुरू होगा और शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट पर यह ग्रहण समाप्त होगा। ये ग्रहण भारत में यानी कि भी दिखाई देगा, इसका असर रहेगा। सूतक काल जब ये ग्रहण दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट पे प्रारंभ होगा, ठीक इसके नौ घंटे पहले ही सूतक काल शुरू हो जाता है। सूतक काल से ही कोई भी शुभ कार्य ना करें, मंदिर वगैरह के कपाट वगैरह बंद कर दें। साथ ही दोस्तों, इसमें गर्भवती महिलाओं को बहुत विशेष सावधानी बरतनी है और इसमें बड़े बूढ़े बच्चे और रोगी को छोड़कर किसी को भी भोजन नहीं करना चाहिए और न ही भोजन बनाना चाहिए। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। और किसी प्रकार के चाकू, सुई, सब्जी, फल आदि काटना वर्जित माना जाता है। सोना भी वर्जित माना जाता है, भोजन भी नहीं करना चाहिए। यानी कि ग्रहण काल के समय महत्वपूर्ण सावधानियां बरतनी चाहिए, खासकर गर्भवती महिलाओं को। दोस्तों, ये साल 2022 का दूसरा चंद्र ग्रहण है जो इस ग्रहण का सूतक काल भी मान्य होगा। इसका असर सभी राशियों पर देखा जा सकता है। दोस्तों, ग्रहण काल के समय से ही जरूरतमंद लोगों को तो ग्रहण काल के बाद दान करें, लेकिन मंदिर के कपाट बंद कर दें और ना छुएं, पूजा पाठ ना करें, कोई भी शुभ कार्य ना करें। ग्रंथों के अनुसार सूतक काल में पूजा पाठ और देवी देवताओं की मूर्ति को भी नहीं छूना चाहिए। इस दौरान कोई भी शुभ कार्य करना अशुभ माना जाता है। चंद्र ग्रहण के दरमियान आपको कोई भी काम नहीं करना चाहिए, इसका अशुभ प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, इस समय आपको जब ग्रहण लगा हो तो महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें और साथ ही साथ ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें, जय श्री कृष्ण मंत्र का जाप करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय के साथ साथ ओम नमः शिवाय और गायत्री मंत्र का जाप करें और हो सके तो सूर्यदेव के स्त्रोत का जाप करें ताकि आपको विशेष लाभ होगा। और चंद्रदेव के मंत्र का जाप करें, जैसे कि ओम चंद्रदेवाय नमः, ताकि आपके ऊपर इसका अशुभ प्रभाव कम पड़े। साथ ही ग्रहण के काल के दरमियान गर्भवती महिलाएं तुलसी के पत्ते का सेवन करें, लिक्विड का इस्तेमाल करती हैं तो तुलसी के पत्ते पहले से ही डाल लें। दोस्तों, साल 2022 का ये जो लगने जा रहा दूसरा चंद्र ग्रहण है, ये आपके जीवन में काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट डालने वाला है और ये आपके जीवन में पैसे जुड़े से जुड़े, धन से जुड़े कोई भी समस्या है उससे छुटकारा दिलाने वाला है। परंतु यह ग्रहण हमारे देश के साथ काफ़ी ज़्यादा प्रभाव डालेगा और कई देशों पर इसका बुरा प्रभाव रहेगा। ये कई अशुभ प्रभाव इकट्ठा कर रहा है तो वहीं कई मुसीबतें को भी लाने वाला है। दोस्तों, चलिए अब बात कर लेते हैं इन सभी राशियों का हाल जो कि इस बार के चंद्र ग्रहण में धन से मालामाल होने वाली हैं, जिनको करोड़ों का धन मिलने वाला है। तो आखिर ये कौन कौन सी राशियाँ हैं जो इस बार के चंद्र ग्रहण में बहुत ही शुभ रहने वाली हैं? दोस्तों, बता दें कि इस बार का ये जो चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है मेष राशि में लगेगा, इसलिए मेष राशि के जातकों को बहुत ही सावधानी रखने की जरूरत है। मेष राशि वाले जातकों को बहुत सावधानी बरतनी चाहिए। तो दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे पहला जो नाम आता है वो है कन्या राशि का। कन्या राशि के जातकों, ये जो चंद्र ग्रहण है आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। ये जो चंद्र ग्रहण है आपके लिए काफी शुभ रहने वाला है, यानी कि आपके तकदीर को बदलेगा, आपको इस समय कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ दिलाएगा, साथ ही साथ महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त करेंगे, आय के नए अवसर मिलेंगे। जॉब के लिए किए गए प्रयास कन्या राशि के जातकों के लिए बहुत ही शुभ रहेगा। साथ ही साथ सामाजिक स्थिति मजबूत रहेगी, लोगों में लोकप्रियता बढ़ेगी आपके प्रति और उल्लास खुशियां भी आपको प्राप्त होगी। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा, बैंक बैलेंस बढ़ेगा। अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं तो ज्यादा से ज्यादा सफलता मिल सकती है। धन दौलत की प्राप्ति होगी, कई प्रकार के शुभ कार्य कर सकते हैं। प्रेम संबंधों में इजाफा प्राप्त होगा, लव लाइफ अच्छी रहेगी, लव पार्टनर को इसमें खुशियां प्राप्त कराएँगे, साथ ही पुराने मित्रों से मेल मिलाप करा पाएंगे। और इसमें अगर कोई कोर्ट कचहरी का मामला रुका था तो वो भी पूरा होगा। अगली जो राशि आती है, यानी कि दूसरी जो राशि आती है, वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि आपको बता दें कि सफलता कदम चूमेगी, धन के नए आय के नए स्रोत सामने आ सकते हैं और इसमें जमीन जायदाद के मामले में फैसला आपके पक्ष में आ सकता है। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहने वाली है। राजनीतिक से जुड़े लोगों को पराक्रम बढ़ेगा, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा, खर्चों में कमी देखने को मिलेगी। पैसे की अगर जरूरत पड़ती है तो अचानक से धन लाभ होता हुआ नजर आएगा, जो आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत और सुधारने में काफी अहम रहेगा। आपके जीवन में सफलता कदम चूमेगी। इसमें प्रेम संबंध काफी मजबूत रहेंगे और इसमें आप शारीरिक हालांकि ध्यान दीजिएगा, बाहर की चीज़ें बिल्कुल ना खाएं पिएं और इसमें खासकर जो गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें बाहर न निकलने की सलाह भी दी जाती है। अगर कोई ज़मीन प्रॉपर्टी को लेकर विवाद चल रहा था तो धीरे धीरे प्रॉब्लम सॉल्व होगी। साथ ही साथ यहाँ पर आपके लिए नए आय आय के धन के स्रोत बढ़ेंगे। स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सजग रहने की ज़रूरत है। घर की जो संबंधित समस्याएं, कुछ परेशानी जमीन प्रॉपर्टी को लेकर धीरे धीरे सुलह होती नजर आएगी। कोई महत्वपूर्ण शुभ परिणाम देखने को मिलेगा, साथ ही नए लाभ देखने को मिलेंगे। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर मकर राशि।
मकर राशि के जातकों सावधान रहने की जरूरत है। इसमें आपको कुछ महत्वपूर्ण यानी कि धन हानि के योग बन सकते हैं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ कुछ पैतृक संपत्ति को लेकर विवाद चल रहे हैं तो थोड़ी सी यहाँ पर सावधानी बरतनी होगी। वित्तीय मामलों में असर देखने को मिल सकता है। परिवार में जिम्मेदारियां बढ़ सकती है, थोड़ा सा प्रयास करिएगा। और इसमें कुछ ही बात को लेकर टेंशन या फिर विवाद की स्थिति भी बन सकती है। अब अगली यानी जो राशि आती है जो यानी कि धन से मालामाल होने वाली है, वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि के आपको बता दें कि आपको सफलता मिलेगी और अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत थी और सामना कर रहे थे तो वो दिक्कत और उनसे बाहर निकलेंगे। हालांकि खुद की सावधानी रखनी बेहद ज़रूरी है। इसमें आपके लिए यह चंद्रग्रहण काफ़ी प्रभावशाली रहेगा। वरिष्ठ अधिकारियों से मेल मिलाप बने रहेंगे। प्रोफेशनल लोगों से संबंध आपके काफ़ी बेहतरीन रहेंगे। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होंगे। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। महत्वपूर्ण सफलता भी अर्जित करने का मौका मिलेगा। साथ ही बता दें कि धन संपत्ति एकत्रित करते नजर आएंगे। धन संपत्ति में लाभ होगा। बता दें कि कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। व्यापारिक क्षेत्र से लाभ होगा। समाज में मान सम्मान, विदेश की यात्राएं कर सकते हैं। प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगे। स्टूडेंट हैं तो बेहतरीन अवसर प्राप्त होंगे। अब अगली यानी जो राशि जो धन से मालामाल होने वाली है वो है यहाँ पर बता दें दोस्तों यानी कि वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों बता दें कि अब आपके जीवन में नए लाभ देखने को मिलेंगे, नए अवसर आपको प्राप्त होंगे। लगातार आमदनी बढ़ सकती है। महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त करेंगे। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करेंगे। महत्वपूर्ण सफलता अर्जित करेंगे। धन लाभ के योग बन रहे हैं। सफलता कदम चूमती चली जाएगी। पूजा पाठ में अधिक मन लगेगा। हालांकि इसमें धर्म कर्म के कार्य ना करें, लेकिन आप इसमें भगवत कीर्तन भी करेंगे। साथ ही साथ इसमें कई नए बिजनेस व्यापार में आपको लाभ देखने को मिलेगा। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। बैंक से कोई महत्वपूर्ण लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं। लिखा पढ़ी के मामले में सावधानी बरतें। बिना जांच पड़ताल किए कोई भी दस्तखत ना करें। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। महत्वपूर्ण सफलता अर्जित करने का मौका मिलेगा। लाभ के योग बने रहेंगे। लगातार आमदनी बढ़ सकती है। लगातार आमदनी बढ़ने से भी महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त होगी। जो कार्य रुके हुए थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। साथ ही साथ धन संपत्ति में लाभ होगा। कार्यों में चली आ रही परेशानियां दूर होंगी। जो कोई कार्य अधूरा पड़ा था उसमें लाभ देखने को मिलेगा। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दे वो है तुला राशि। तुला राशि को इसमें धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। कई क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। महत्वपूर्ण सफलता कदम चूमेगी। अधूरे कार्यों को पूरा करने का मन बना सकते हैं। धन से मालामाल बन सकते हैं। इसमें चूंकि मंगल और गुरु बृहस्पति वक्री अवस्था में चल रहे हैं तो राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है, जो आपके लिए काफ़ी विशेष रहेगा। धन संपत्ति में विशेष लाभ होगा। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। कई साल के बाद ऐसा दुर्लभ शुभ संयोग बन रहा है जो कि आपके लिए काफ़ी विशेष रहेगा। दोस्तों इसमें बिना जॉब किए, बिना मेहनत किए भी इसमें ये राशियां धन से मालामाल बन सकती हैं। धन संपत्ति एकत्रित करते नजर आएंगी, यानी कि इन्हें चौतरफा लाभ देखने को मिलेगा।
तो दोस्तों, अगर आपको भी अपनी राशि का हाल जानना है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर राशि अपनी नाम का यानी अपनी राशि का नाम जरूर लिखें और साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय चंद्रदेव।